आंद्र, मैं अब बाबु को पूछ रहा था, बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस गुत्री है और जो यहां दिखता है ने पवन, यह पवन नहीं आंदी है आंद्र ने इतना बड़ा हमारे प्रति जन्मत दिया है हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की जीजी विशा है उसका प्रतिवीम है और महाप्रभु जगनाद और मैंने अनुभव किया हमेशा मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर का नेक रूप पूटते हैं लेकिन जब मैं प्रगवान महाप्रभु जगनाद जी को याद करता हूँ तो मैं हमेशा मानता हूँ ये गरीबों के देवता है और वहाँ जो क्रांती रूप पननाम आया है मैं इसे एक रिवोलुशन देख रहा हूँ और मैं इसके साथ कह सकता हूँ कि विक्सिद भारत का हमारा जो सपना है आने वाले पचीस वर्ष पहले मैंने दस साल कहा था यहां मैं पचीस साल कह रहा हूँ आने वाले पचीस सांग महाप्रभु जगनाज जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास यास्त्रा के ग्रोथ हैंजिन्था की एक होगा साथियों हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे मैं तो अपने काम में कुछ व्यस्त था बाद में फॉन्फिन आराज चुरू हो गए तो मैंने किसी को पूछा यार यह तो ठीक है आखड़े माखड़े तो मुझे यह बताओ कि इवियम जिन्दा है कि मर गया क्योंकि यह लोग ताई करके बैठे जे कि भारत के लोगतंत्रों और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रती विश्वासी लोगों का उड़ जाए और लगा तार इवियम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइदी इस बार वो इवियम की अर्थी निक्या जुलूस निका लेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवियम ने उनको चुप कर दिया ये ताकत है भारत के लोगतंत्रों ये ताकत है भारत के निस्पत्ता की ये भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की चुनावायो की और मैं मानता हूँ कि ये आशा करता हूँ की पाँच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई जेगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजने की चुरुआ करीए लेकिन के सुधरे के जबाव बहुत काव बहुत है आप देखिए चुनाव के समय मैंने पहली बार देगा शायद हर तीसरे दिन इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आएं इसके लिए सुप्रीम कौर्ट के दरवाजे खट-खटाए गए पार्टी पार्टी के अप्निकेशन और एकी टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अविस्वास है से लोग सुप्रीम कौर्ट का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रयास करते रहे और चुनाव आयोग की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अदालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यानि कितनी निराशा लेकर के ये लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़ाम कर लें ये शडियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब ये इवी इनका विरोग करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ मैं मानता हूँ ये लोग मन से पिछली शताब्दी के सोच वाले लोग है वे टेकनलोजी को हम महत्पव न समते हैं तो टेकनलोजी स्विकार करने को त्यार है और ये सिरफ EVM में दिखाई दिया ऐसा ने UPI में दिखाया जब हमने कहा कि हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें ये फिंटेक के दुनिया में आज हिंदुस्तान का नाम हो गया मानने को त्यार रहे हैं आधार आज देश के पहचान बना है प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेक्नोलोजी के विरोधी इंडी अलाइंस हमने देखा है साथियों इस देश के लिए ये भी चिंता का विशह है कि विश्व में भारत के लोगतंतर की ताकत को कम आकने का प्रयास और कितना एक्स्टीम है, मैं धुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर अप डेमोक्रिसी हैं और ये दुनिया में जा करें कि बता रहे हैं नहीं, हमारे देश में तो डेमोक्रिसी हैं कुछ नहीं कि भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रती अविस्वास पदा कड़े का जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूं कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंतर की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता इन सबको भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी, ऐसे ही इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूं साथियों, जब दोजार एक तारीकों मद्दान पूरा हुआ, और चार तारीकों काउंकि इस बीच की चीज़ों को आप देखिए योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने का भाशा, बयान दिये जा दिये जा दिये यहां इखटे होना, यहां पहुँचना, यहां करना कुछ लोग इस चीज़ को गंबीर नहीं लेते हैं, लेकिन यह बहुत गंबीर है आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो, अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहूल बना दो, कि बस आग लगा देंगे हर प्रकार जिम सब्दों का अर्थ यही निकलता है, उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था, लगातार देश को गुमरा करने का प्रयास किया गया देश के लोकों को बाट्डे का प्रयास किया हरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े तोड़ने के लिए नहीं होता है